आज मैं आपके लिए अमेजिंग से किजिन टिप्स और रिसिपीज लेके आई हूँ जो आपका काम तो आसान करती ही है साथ ही मैं आपका वक्त भी बचाते है और पैसे भी थोड़ी से भी अगर वीडियो पसंद आए फैंज तो लाइक कीजेगा शेर कीजेगा और सब्सक्र पुलाओ तो वेजेटेबल को पहले सौटे कर लिया है इसके बाद मैंने इसमें राइस दाल दिया है राइस जब गीले होते हैं तो काफी नाजक होते हैं तो आप हलकी से चलाईए आज मैं आपको रेस्टोरेंट में मिलने वाला पुलाओ कैसे बनाते है क्या उसमें डालत जी हाँ अपने सही सुना दूद इसमें आड़ कर लेंगे आधा कटोरी के आसपास इसले पानी थोड़ा एकॉर्डिंगली ही डाले और इसे मिक्स कर लेंगे अब आप चाहे इसे प्रेशर कूक करें या आप खुले में पकाना चाते तो वैसे भी पका ले मैं यहाँ आज इसको प्रेशर कूकर करने वाली हूं तो प्रेशर कूक हो चुका है और इसका जो प्रेशर है वो भी निकल चुका है यह देखिए परफेक्ट हमारे जो राइस है हमारा जो पुलाव है वो बनके रेडी है रेस्टोरेंट में जो पुलाव मिलता है उसमें अलग से मिठास ह तो अब ये टिप देखने के बाद आप भी इस तरह से दूट डालिए अच्छली बड़े लोग भी नहीं पीते दूट तो अगर चावल में या पुलाव में दूट डालेंगे तो उनको दूट के बेनिफिट्स भी मिलेंगे और साथ ही में ये बहुत ही टेस्टी और में कहा गया है कि रोज तूलसी का पत्ता खाना चाहिए बद क्या आप खाते हैं या भूल जाते हैं जरू मुझे कमेंट करके बताएगा आज एक ऐसा तरीका बताऊंगी जो आप बिना भूले रोज इसे खाना शिरू कर दोगे और खुद भी खाओगे और आपके परिवा में आप इसे वाश करें अभी जैसे आप देख रहे हैं मौसम में चेंज आ रहा है बारिश का मौसम स्टार्ट हो चुका है तो इस मौसम में सब को इम्म्यूनिटी की जादा जरूरत होती है तो तूलसी के पत्ते तो खाने ही चाहिए सर्दी जुकाम ऐसे च्छोटी मुट इतने ही पत्ते करती हूं और जब मुझे चाहिए यह खतम हो गए तो फिर से मैं उतने ही पत्ते वापस कर लेती हूं तो थोड़ा थोड़ा करिए बट करिए ज़रूर तो आपको इसको लो फ्लेम पे अभी दो से तीन मिनिट के लिए इस तरह से करना है और कंटिनूसली से चलाते भी रहे ताकि यह अच्छी तरह से सारी तरीके से यह इसका जो मुश्चर है वो खतम हो सके और यह क्रिस्प हो जाए यह देखिए इस तरह से सिकूर चुके है यह अब इसी टाइम पर मैं क्या करूंगी फ्रेंस गैस को आफ कर लेती हूं क्यूंकि हम इसे जलाना न जो ए तरम से यह देखिए किता क्रिस्पी हो चुका है तो इसको मैं इस तरह से हाथ से क्रूश कर लूँगी इसे मैं अगर अभी आप ए जा पतीमें चै केके शाय पतिमें तो चैय पतिमें अगर आप चाई पीते हैं तो चाय जांब ब्सट सबलें तो दूद जा एडिके आपको कैसे लगा जरूर मुझे कमेंट करके बताईगा चलिए फ्रेंज अगली टिप डेफिनेटली आपको पसन आएगी तो आज एक बची हुई रोटी के साथ एक तम बढ़िया सा डेजर्ट की रेसिपी लेके आई हूँ फ्रेंज जी हाँ डेजर्ट मीठा जो कोई खाना इसका मना नहीं करेगा इनफेक्ट बच्चे तो ऐसे खाने वाले और दिवाने हो जाने वाले है तो अगरम तरवम मिठाईया खाने से अच्छा आप बच्ची हुई रोटी से या फ्रेश रोटी बना के भी आप यह कर सकते हैं इसको तो तोड़ लिया है अब मिक्सी जा ल एक बोल में ट्रांसफर कर लेती हूँ यह रखिए अब चलिए इसकी मिठाई बना रहे है तो इंग्रीडियंट भी ऐसे जो हमारे घर पे अविलेबल होंगे तो सबसे पहले में चोकलेट फ्लेवर देना चाहती हूँ तो मैंने यह कोको पाउडर एक चमच डाल दिया है मिल् पाउडर दाल दिया है तो इसकी रिचनेस बढ़ जाएगी और कोको पाउडर ऑप्शनल है अगर चोकलेटी बनाना चाहते तो आप एड कर सकते हैं अब इसे हल्दी बनाने के लिए फ्रेंट्स मिल्क भी आ गया रोटी भी आ गया कोको पाउडर फ्लेवर के लिए इसको मि देसी वाला और थोड़ा सबने गुड़ दाला है आपकी रोटी कितनी है उसके साफ से आप डाल दे आपको कितना मीठा खाना है उसके साफ से डाल दे और इसको क्रमबल कर लेंगे इस तरह से इसमे और चीज मैं एड करूंगी जिससे बाइंडिंग आ जाएगी तो वह है आधा चमच के आसपास ही दालूंगी क्योंकि हम रोठी पे भी घी लगाते है तो थोड़ा कम ही डालेगा और सारी चीजों को आपको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है यह देखिए अगर आपको लगे कि ड्राइ है तो आप थोड़ा सा गी और भी आड कर सकते हैं बट यह पॉफिकली हो जाता है फ्रेंड्स इस तरह से क्योंकि गोड अपना मॉइस्चर छोड़ता है जब आप इस तरह से मसलते हैं तो इस तरह से मसलते जाए और आप देखिए कि तो यह देखिए दम बढ़िया से चॉकलेटी लड़ू बनके रेड़ी है यह देखिए आप चाहे तो पॉक पाउडर ना ऐड़ करके इसमें ड्राइफूस भी आड़ कर सकते हैं जो बच्चो को खिलाना चाहते है वह आप इसमें आड़ कर सकते हैं आपकी तो आपके घर पे भी अगर ऐसा हो रहा है या बची हुई रोटी है तो जरूर इस टाइब के चॉकलेट लड़ू बनाएं सबी को बहुत पसनाएंगे और यह देखिए तोड़के बता देती हूं किता मॉइस्ट बना है यह देखिए दम दानेदार ऐसे लगी का मावा इसे है क्योंकि हमने मिल्क पाउडर भी बी आड किया है रेसेपी जरूर चेक आउट करेगा यह दिए तो फ्रेंड्स कैसे लगी आपको आज की अमेजंग टिप्स कोन से टिप आपको अब सबसे पसंगाई उसके लिए जरूर कमेंट करेगा कोई भी विड़्बेक हो सजेशन ह या request हो तो मुझे जरूर लिख के भेजेगा friends बहुत जादा मैनत कर रही हो तो एक like कर दीजेगा अगर आप यहां तक वीडियो देख रहे है तो definitely आपको पसनाई होगे इससे मुझे motivation मिलता है और भी अच्छे वीडियो बनाने के लिए शेर कीजेगा आपके friends और family के साथ अगर आपको यह वीडियो useful लगे subscribe कीजे घंटे के साथ ताकि सारे वीडियो की notification मिल सके till then take care bye bye